नमस्कार मैं शादना पांडे मागदर्सन पर आपका स्वागत करती हूँ दोस्तों महिलाएं घर की धूरी होती है कहा जाता है कि महिलाओं अगर नियम से धर्म शे या पूरे देती रिवाद जो हमारे शास्त्र के हैं अधि वो कर लेती हैं तो घर के पुरूज थोड़ा कम करते हैं अधि करते हैं कोई विशेश प्रभाव नहीं पड़ता है तो चलिए अब आज जानेंगे आज के वीडियो में कि महिलाओं जो है वो घर के लिए सुबह उठते ही क्या ऐसा करते हैं जिससे घर में बरकत हो देखिए आप कितना पैसा कमाते हैं वो महत्व नहीं रखता आप कितना कमा के ले आते हैं क्योंकि कभी भी कमाने को आपकी आमदनी कही ही नहीं जाती है असल में आमदनी उसको कही जाती है जो आप अपने बचा करकी अपने दिन रात के लिए अपने बच्चों के लिए रख पाते हैं असली आमदनी आपकी वही होती है जो आपकी बरकत कही जाती है तो यदि घर में बरकत नहीं है दोस्तों तो क्या ऐसा करें जिससे कि आपके घर में बरकत होने लगें इसमें से बहुत लोग ये काम करते होंगे लेकिन लाब क्यों नहीं मिल पाता है सही तरीके से नहीं कर पाते हैं देखिए एक घर को चलाना ना बहुत बड़ी बात है पहले जो बुजर्ग महिलाय होते थी वो पूरे नियम और धर्म से चलाती थी किसी को भले ही कोई बात बुरी लगे लेकिन उनका एक भी नियम तूटता नहीं था आज क्या है कुछ तो ब्यास्तता है कुछ क्या बहुत ज्यादा व्यास्तता है उसके चलते हम नियम को मोड तूड करकी इस्तेमाल करते हैं लेकिन ऐसी चीज़े आज बताने वाली हूँ जिसको कि सिर्फ और सिर्फ आप लोग पौलन कीजिए आप निस्चित है कि 6-7 महीने एक साल भी हो सकता है क्योंकि हम देखी कर्म और ग्रह को अपनी माता को सेयर भी कर सकते हैं पूरी उम्मीद है ये वीडियो उनके लिए बहुत काम की होगी और अच्छी लगे तो लाइक जरूर करेगा चैनल को भी साथ सा सब्सकाइब कर लिजेगा दोस्तों आज 20 तारीक को मैं आपके शाथ 20 दिसंबर को साड़े-8 बजे रा लाइक भी करें और चैनल को सब्सकाइब भी करें देखिए सबसे पहले चीज बताती हूं कि जब आप सुबा सबेरे जगती हैं तो पहला काम ये करना है कि आप सभी कामों से पहले पहले चीज तो ये है कि आप सभी कामों से पहले आप उठे और अपनी घर से ताले खोल द आप अपने शुविधा अनुसार देख लीजिए तो पहले तो वो खोल देजिए उसको खोलने से आप देखेंगे कि बहुत कम चीजें ये आपको बताई भी जाती है कि सुबह ही घर में बरकत आती है साम को माता लक्षमी लेकिन सुबह बरकत आती है तो करने के लिए ये कर दूसरी चीज है कि घर में रात को सोने से पहले आपको अपने किचन में देखें वैसे तो नियम है कि अपनी किचन में भरा हुआ बरतन जरूर होना चाहिए जल से भरा हुआ एक पात्र जरूर रखें चोटी सी बाल्टी आप खरेद लेजिए स्टेल वाली जो चोटी मिलत चाहते हैं तो हमेशा ये ध्यान रखे कि आपके घर में जल से भड़ा हुआ एक पात्र आपके रसोई में होना चाहिए अब हमारी ब्यवस्था क्या हो गई है कि हम जो है डाइरेक्ट आरों से पानी लेते हैं बच्चों को भी वही सिखा रहे हैं और वो भी वही करते जा रह हमेशा पानी कोसिस करिए भर के रखे भर कर कहीं भी अपने किचन में कहीं का मतलब कि अगर आपके स्थान है उत्तर में तो उत्तर में यदि रखते हैं भरा हुआ बर्तन तो उससे क्या होगा उत्तर में कुवेर की दिशा है दोस्तों और उस दिशा में जब आप भरा लेकिन में रहे कहने का यह अर्थ है कि जब कोई कार्य हम हमेशा करते हैं तो उसका फल हमें 100% मिलता है और 4 दिन ہी करके यदि हम उमीद करें कि इस चीजों का परिड़ाम हमें मिले तो कथा यह नहीं मिलता है आप बस बता रही हैं विस्वास करिए विस्वास करके उस काम को क करना सुरू करिए फिर देखे पहले तो अपने किचन में आप भरा हुआ बड़तन रखना अगर नहीं रखे तो आज से कोई मलमास खरमास मत सोची आप भरके रखना प्रारम करिए और जो सुबह आप जल ठीड़कते हैं में डोर पे ले जाकर के जल ठीड़कते हैं डालते है आपको वो जल जो है वो आपके जो भरे हुए बड़तन जो कि आप उत्तर साइड में रखे हैं उसी उत्तर के तरफ के बड़तन से निकाला हुआ वो जल होना चाहिए गिलास में लोटे में ले जाकर या फिर पूरा जल आप उहां छिरकना चाहें धोना चाहें तो धो उससे यह उतने लाव नहीं होते हैं लेकिन जो आपने भरके रखा हुआ है जो आपका पीने का पानी है उसको जवाप ले जाके छिड़कते हैं तो उसका अलग ही प्रभाव अपना होता है तो यह काम सभी को याद रखना है जो कि जरूर करना है देखिए जब समस्याइं गं अपने जीवन में चाहते हैं कि कोई गलतिया नहों बदलाव हमारे जीवन में होगर कोई तरह किसी तरह की दिक्कत चल दिए तो आप लोग से बस इतना करते हूं कि वीडियो को बस चालू कर देजी और उसको रख देजी कोई देखना तो है नहीं सुनना ही सुनना है आप खुद कुछ दिन में सब को बताने लगेंगे इतना मैं विश्वास के साथ करती हूं यदि छे महीन क्योंकि हर चीज़े उपर लिखी हो वीडियो में क्या है तो आपके लिए या हमारे लिए दोनों के लिए बस की बात नहीं कर नहीं सकते तो एक एक सीज होती है मेरे पूर कर लिए कर जो मैंने जल का उपायः बताया जल चीड़कने से पहले और भी अच्छा करना चाहते है और ओर भी रावा में चमत्कार देखना चाहते हैं तो आक昨ू की वहीत तो दाल नरी करें कर के बाएँ हाट lifting करें और दाहिने हाथ में जल ले करके ओम नमो भगवति वाशुदिवाय करके आप ड़लिए छे महीने में आपके घर में वरकत वापस नाये तो हमको कहिएगा कमेंट करिएगा और आप बताईएगा कि हाँ आपका कहा हुआ गलत है नहीं हो सकता है दोस्तों क्योंकि मेरा भी जिस चीज़ पर अनुभव होता है मैं उस चीज़ को पूरे चैलेंज के साथ करती हूँ तो आप बस ये करके देखिएगा लेकिन जैसे बताई थी भरके पानी जरूर रखना है अगली चीज़े क्या होती है कि किसी चीज़ को बहुत हमें ये लगता है कि कोई भी चीज़ है हमारे घर में कोई भी सामगरी है तो हम पूरी तरह से खतम हो जाती है फिर हम बढ़ते है लेकिन देखें, सिंदूर हो गया हमारे सिंदूर दानी में, या फिर नमक हो गया, या फिर चावल हो गया, जो भी चीजें हैं प्रयास करना चाएए, कि ठोड़ी हैं तो आप उनको निकाल लीजे, और निकाल कर पूरा उस बर्तन को भर दिजे, ये भी बरकत खेले जरूरी ह करना तो यह काम जरूरी हो गया चावल का बर्तन जो है कहा जाता है कि बहुत सुम होता है आप देखते हैं बेटी की ara पाठ कोई भी सुबकारे होता है तो चावल जरूर होता है तो चावल को पूरा उसका पात्र कोसिस करें कि भरा हुआ होना चाहिए और एक बार फिर बता देती हूं दोस्तों कि पानी का भरा हुआ बरतन आपके किचन में जरूर होना चाहिए अच्छा तो यही होगा कि आप क बस रखना शुरू करिए तो ये काम आप सभी को जरूर करना है जो कि सुबह कब भर के रखना है सुबह आप जगने के बाद जो आप अपने कीचन की साफ सफाई करती है कर लेजे और जो भरा हुआ बरतन पहले का था आपने माले जल उसको दरवाजे पिछड़ का बाकी जो बचा हुआ है आप उसको पीने के काम मिला सकती है खाना बनाने के काम पूरी तरह से वह आपके इस्तिमाल के लिए किसी भी तरह से यह न सूचिए पहले चीज तो यह जानिए उत्तर में जल भर कर रखने से आपके पितर प्रशन होते हैं साथ-साथ आपकी धन का जो रुक देना है यह काम आप लोग कर लिजिए और तीसरी चीज आपको जो की महत्वपूर्ण है कर लेना सुबह सबेरे जब आप जगती है और घर में बहुत कलेस है बहुत जगरे हैं लडाई है पती-पत्नी के बीच नहीं पड़ता है देखे जैसा कि मेरा अनुभव है परिवा आपस में पती-पत्नी इधर दर बैटे ऐसे जीवन को नर्क का जीवन कहा जाएगा ऐसे जीवन में धन का कोई फायदा नहीं है तो यदि लडाईयां होती है तो आपको एक काम और ध्यान रखना है अपने घर का नमक कभी भी जूठे हास से इस्तमाल न करिए ना ही अपने बचों को करने देजिए काम वाली लोग आती है तो देखिएगा वो नमक में जरूर दिक्कत करती है उसी से प्याज जो है काटना उसी से लासुन काटना उसी से मतलब ये इधर उधर करके नमक को भी गंदा कभी भी अपने घर के नमक को दूसीत नहीं होने देना चाहिए बले ही आप उसको अपने खाने में इस्तेमाल करते हैं लेकिन ध्यान रखिए आपके घर का खाना भोग के समान होना चाहिए कोई भी चीज आप रखे हैं जैसे कि माले जी आप पती पतनी ही है पूरे खाने को कभी भी जूठा मत करिए विश्वास मानिये आपके घर की बर बड़ी बुजूर्गों की बात को हमेशा मानिये अगली चीज है कि कभी भी दूद या दही चाहे बहुत थोड़ा सा है उसको निकाली और निकालकर साब बरतन में कभी भी दूद या दही को जूठा करके नहीं रखा जाता है खाने पीने भर जो चीजे हैं उसको और एक एक चीज मैं जरूर बताती जा रहे हूं आप लोग बस सुनते जाए जैसे कोई महतपूर्ण चीज मैं बता की ही क्या करूंगी आप लोग को लगेगा उपर से देखे कि यह जानकारी वाली हमारे काम की नहीं है जैसे मैं कल की ही वीडियो बहुत महतपूर्ण उपर हाबी हो जा असा कुछ नहीं छोटे छोटे कामों से ग्रहसां तो होते हैं जीवन में खुसिया आती है तो बस यह चीज़े हमारे जीवन में पालन करना आनिवार है दोस्तों और मुझ से कुंडली दिखाना चाहते हैं पॉसनल ग्रहों के बारे में परामर्स लेना च आज के लाइब में भी बहुत महत्वपूर्ण बाते होंगी तो आप लोग के पास टाइम है तो साड़े आट बज़े जुड़िएगा जरूर और हां मुझ से कुंडली दिखाना चाहते हैं तो किसी भी गलत नंबर पर भरोसा न करिएगा यही मेरा नंबर है बाकी अन्य क कोई एक ही नंबर है अन्य कोई नंबर नहीं है तो चले दोस्तों वीडियो पसंद आए तो एक बार फिर कहना चाहते हूं लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए कमिंट बक्त में खूब हरहर महादेव का जयकारा लगाई मिलती हूं एन्य वीडियो में तक तक के अपना ध्यान रखी वोले नात का नाम लेते रहे हरहर महादेव महादेव कि अधान कर दो